कथा प्रवक्ता निरुद्दा चार को बम सोड़ाने की धंकी चिथी में लिखा तुम्हें बरबाद करने हैं कथा प्रवक्ता निरुद्दा चार को बम सोड़ाने की धंकी धंकी महाराष्ट के किसी आतंकी संगठन की और से धंकी भरा पत्र मिलने के बाद आश्रम के संचालकों में हड़कम है आश्रम संचालकों की द्वारा व्रंदवन कोत्वाली में अज्यात में मुकद्मा दर्ज क कि सीची टीवी कैमरे खंगाले जिससे कोई बशेस जानकारी नहीं मिल सकी कथा प्रवक्ता निरुदर्चार इंदनों मद्रदेश के इंदोर में कथा कर रहे हैं बताया जा रहा है कि मंगलवार को किसी अंज्यान व्यक्ति की द्वारा संद कॉरोनी इस दित कथा प्रवक्ता कथा प्रवक्ता अनिरुदर्चार से एक सप्ता के भीतर एक करोड देने की मांगी है अनिता उनको और उनके परिवार को बम से उड़ाने के साथ आश्रम को नुक्सान पहुचाने की धमकी दी गई है पत्र में लिखा गया है कि तुम कहां जाते हो तुमारे बच्चे कहां पढ़ते हैं हमें सब जानकारी है हम लोग तुम्हें बरबात करने और तुम्हारे आश्रम को बम सोड़ाने के लिए ब्रंदा बनाए हैं पत्र में लिखा गया है कि मद्रदेश में कथा के दौरान हम गटना को अंजाम देंगी और जिसमें तुमारे साथ 40-50 लोगों की प्रंदावन कोत्वाली में मुकदमा दर्द करा है रोहित तिवारी ने बताया कि अनि रुदर शार माराज इससमें जोटोर में है और उनकी कथा चल रही है कथा परवक्ता ने रुदर चार को पम सुडाने की धमकी भरा पत्र मिला है इसके बाद मुकदमा दर्ज का जांच शुरू करती गई है एलाई यू खुफी एजेंसी भी जांच कर रही है प्रवीन मलिक सीओ सदर